आपका गाइस जो फिजिकल टेस्ट होगा, फिजिकल टेस्ट JKPSI post के लिए यहाँ पे चीज़ें किस तरह से होंगी, ठीक है। कैंडिडेट्स को कुछ डाउट है, सोचा एक वीडियो के माध्यम से आपके सारे के सारे डाउट्स को क्लियर कर दे। उसके बाद यहाँ पे हम बात करेंगे मार्क्स पे, ठीक है, कितने मार्क्स वालों को जो है प्रिपरेशन स्टार्ट कर लेनी चाहिए फिजिकल टेस्ट के लिए, क्योंकि सही वक्त पे प्रिपरेशन स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि बिना प्रिपरेशन किए, बिना प्रैक्टिस किए आप फिजिकल टेस्ट को क्वालिफाई कर लोगे, तो मैं आपको बता दूं ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टीज आपको वहाँ पे आएंगी अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी नहीं हुई तो, ठीक है। मैं शोएब वेलकम करता हूँ आपका इस चैनल में, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर ले, ताकि इस तरह की जो भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हमारे एंड से आती हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो बात करें यहाँ पे जो सबसे पहले मेंशन किया गया फिजिकल स्टैंडर्ड, ठीक है, मेल के लिए क्या मेंशन है, हाइट बताइए मिनिमम कितनी होनी चाहिए, पाँच फुट छः इंच, ओके। उसके बाद यहाँ पे बताया है कि बिना एक्सपेंड किए जो चेस्ट आपकी होनी चाहिए वो होनी चाहिए कितनी, थर्टी टू इंचेस। उसके बाद यहाँ पे जब आपको एक्सपेंड करने के लिए बोलेंगे तब आपकी जो चेस्ट है वो कितनी होनी चाहिए, thirty three and half inches, okay. उस, उसके बाद यहाँ पे देखिए फीमेल के लिए क्या मेंशन है, मिनिमम हाइट बताइए पाँच फुट दो इंच, ओके। उसके बाद जो कैंडिडेट्स बिलोंग कर रहे हैं गोरखा कम्युनिटी से, ठीक है, उनको हाइट में रिलैक्सेशन है टू इंचेस की, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद होगा आपका physical endurance test. Male candidates को लॉन्ग रेस करने के लिए कहा जाएगा, जिसमें डिस्टेंस दिया जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड मीटर का और टाइम दिया जाएगा साढ़े छः मिनट में आपको ये डिस्टेंस कवर करना है, सिक्स मिनट थर्टी सेकेंड्स, ठीक है। सिक्स मिनट्स थर्टी सेकेंड में आपने कितना डिस्टेंस कवर करना है, सोलह सौ मीटर का, ओके। उसके बाद आपको कहा जाएगा पुशअप करने के लिए, और पुशअप कितने लगाने हैं आपको, ट्वेंटी, ठीक है। और ट्वेंटी पुशअप्स किस तरह से यहाँ पे मेंशन है, one cycle of up and down to be counted as one, मतलब जब आप नीचे जाओगे उसके बाद जब आप ऊपर आओगे इसको काउंट किया जाएगा वन पुशअप। इस तरह से आपको कितने पुशअप्स करने, ट्वेंटी पुशअप्स करने, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फीमेल कैंडिडेट्स के लिए क्या मेंशन है, लॉन्ग रेस होगी, कितने यहाँ पे डिस्टेंस मेंशन है वन थाउजेंड मीटर, ठीक है। और कितने टाइम में आपको डिस्टेंस कवर करना है, साढ़े छः मिनट में। टाइम सेम है, सिक्स हंड्रेड जो है मीटर्स की रिलैक्सेशन है in comparison with male candidates, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मेंशन है कि शॉर्ट पुट होगा, ठीक है, फोर के जी का आपको इस तरह का बॉल दिया जाएगा और वो आपको तीन अटैम्प्ट में उसको फेंक के कितना डिस्टेंस कवर करना है, फोर्टीन एंड हाफ फीट का डिस्टेंस कवर करना है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे स्पेशल प्रोविजन रिगार्डिंग रिलैक्सेशन, कुछ रिलैक्सेशन है, ठीक है, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट में किन के लिए, एक्स सर्विस मैन के लिए, तो यहाँ पे आप वो रीड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हम आते हैं नीचे, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट के बाद होगा आपका मेडिकल एग्जामिनेशन, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, जो कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे with reference to the vacancies, ठीक है, will be medically examine to assess their physical and medical fitness. The medical examination shall to be get conducted by the SSB before, ठीक है, सिलेक्शन लिस्ट जब फॉरवर्ड की जाएगी गवर्नमेंट को, इससे पहले होगा आपका मेडिकल एग्जामिनेशन। इस चीज़ को आप यहाँ पे नोट कर लें। ओके, अब बात करते हैं मार्क्स पे। कट ऑफ पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, अगर आप वो देखना चाहते हो वहाँ पे चीज़ें मैंने डिटेल में बताई हैं, आपके लिए मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पे मैं बस आपको चीज़ें बताना चाहता हूँ, ठीक है। फाइनल कट ऑफ कुछ भी आ सकता है, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा आपको ये बता दूँ, देखो जो कैंडिडेट्स ओपन मेरिट से, अगर आपके मार्क्स 80 प्लस हैं तो आप फिजिकल टेस्ट के लिए प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। ओके, अब जो कैंडिडेट्स बिलोंग करते अदर कैटेगरी से, ठीक है, तो उनके लिए यहाँ पे मैं बता दूं, अगर आपके मार्क्स है 75 प्लस तो आप भी फिजिकल टेस्ट के लिए प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दे, अच्छे से प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दे, ठीक है। अब जो फाइनल कट ऑफ आएगा जेकेएसएसबी की तरफ से, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, वो 82 भी हो सकता है, वो 83 भी हो सकता है। यहाँ पे मैंने 80 इसलिए बताया क्योंकि चांसेस यहाँ पे लग रहे, ठीक है। अगर आपके मार्क्स 80 प्लस है तो आप प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि लास्ट में सिनेरियो कुछ भी हो सकता है। तो मत आप ये सोचें कि आप फॉल नहीं करेंगे। तो मैं आपको बता दूं कुछ भी आपको देखने को मिल सकता है फाइनल कट ऑफ में, ठीक है। इसलिए आप अपनी प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें ताकि वहाँ पे चीज़ें आपको हेल्प करें, वहाँ पे किसी तरह की आपको डिफ़िकल्टी ना आए। अब अगर फाइनल कट ऑफ 82 आया, अब यहाँ पे मैंने आपको 80 बताया, तो आपको मैं बता दूँ, आप ये मत सोचना कि आपकी जो प्रैक्टिस है वो वेस्ट जाएगी। देखो आपकी मेहनत कभी भी वेस्ट नहीं होगी। यहाँ पे जो आपको मैं ये भी बता दूं, जो आपने यहाँ फिजिकल टेस्ट के लिए प्रिपरेशन की होगी तो ये आपकी फिजिकल फिटनेस के लिए भी चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपकी जो मेंटल हेल्थ है वो भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। चीज़ें करें आप, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे स्कोर बता दिया। और अगर आप लास्ट पे कट ऑफ कुछ भी आता है, अगर आप फॉल नहीं भी किए तो कोई बात नहीं, बट अगर आप इस स्कोर के आसपास हैं, ठीक है, कैटेगरी वाले और जो ओपन मेरिट वाले, तो आप प्लीज़ प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दें, ठीक है ना। अब आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर अभी भी आपको कुछ डाउट है तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट करें, मैं आपको आंसर करने की कोशिश करूंगा, ठीक है गाइज। Thank you, bye.